मा गंगा या किसी और नदी के किनारे कल्पवास करते हैं अब तो ये परंपरा नहीं रही लेकिन पहले की जमाने में तो परंपरा थी कि घर में स्नार करते हैं तो भी नदियों का स्मरण करने की परंपरा आजबले लुक्त हो गई हो या कहीं बहुत अल्प मात्रा में बची ह लेकिन एक भाष्ट बड़ी परंपरा थी जो प्रात्व में ही स्नान करते समय है विशाल भारत के एक यात्रा करा दे थी थी मानसिक यात्रा देश के कोने कोने से जूड़ने की प्रेणा बन जाती थी और वो क्या था भारत में स्नान करते समय एक स्लोक बोलने की परंपरा रह पहले हमारे घरों में परिवार के बड़े इस लोग बच्चों को याद करवाते थे और इससे हमारे देश में नदियों को लेकर आस्था भी पैदा होती थी विशाल भारत का एक मान चित्र मन में अंकीत हो जाता था नदियों के परती जुडाव बनता था जिस नदी को मा के रूप में हम जानते हैं देखते हैं जीते हैं उस नदी के प्रती एक आस्था का भाव पैदा होता था एक संस्कार प्रक्रिया थी चाथियों जब हमारे देश में नदियों के महमापत बात कर रहे हैं तो स्वाभाविक रूप से हर कोई एक प्रश्न उठाएगा और प्रश्न उठाने का हग भी है और इसका जवाब देना यह हमारी जिम्यवारी भी है कोई भी सवाल पुशेगा कि भी आप नदी के इतने गीत गा रहे हो नदी को मा कह रहे हो तो यह नदी प्रदूशित क्यों हो जाती है हमारे सास्त्रों में तो नदियों में जरासा प्रदूशन करने को भी घलत बताये गया है और हमारी परंपराएं भी ऐसे रही है आप तो जानते हैं हमारे हिंदुस्तान का जो पस्चिमी हिस्सा है कास करके गुजरात और लाजस्तान वहाँ पानी की बहुत कमी है कई बार अकाल पढ़ता है और इसलिए वहाँ के समाज जीवन में एक नई परंपरा डेवलप हुई है जैसे गुजरात में बारिश की सुरुवात होती है तो गुजरात में जल जिलनी एकादसी मनाते है मतलब कि आज के युग में हम जिसको कहते हैं कैस दरेन वो वही बात है कि जल के एक एक बिंदू को अपने में समेटना जल जिलनी उसी प्रकार से बारिश के बात बिहार और पुरप के हिस्सों में छट का महापरव मनाये जाता है मुझे उमीद है कि छट पुजा को देखते हुए नदियों की किनारे घाटों की सभाई और मरम्मत की तैयरी शुरू कर दी गई होगी हम नदियों की सभाई और उन्हें प्रदिशन से मुक्त करने का काम सब के प्रयास और सब के सयोग से कर ही सकते हैं नमामी गंगे मिशन भी आज आगे बढ़ रहा है तो इसमें सभी लोगों के प्रयास एक प्रकार से जन जागरती जन आंदोलन उसकी बहुत बड़ी भूमिका है साथियों जब नदी की बात हो रही है मागंगा की बात हो रही है तो एक और बात की और भी आपका ध्यान आकर्षित करने का मन करता है बात जब नमामी गंगे की हो रही है तो चुरूर एक बात पर आपका ध्यान गया होगा और हमारे नवजवानों का तो पक्का गया होगा आजकल एक विशेश ई- उक्षन ई- निलामी चल रही है ये इलेक्ट्रोनिक निलामी उन उपहारों की हो रही है जो मुझे समय समय पर लोगों ने दिये है इस निलामी से जो पैसा आएगा वो नमामी गंगे अभ्यान के लिए ही समर्पित किया जाता है आप जिस आत्मिय भावना के साथ मुझे उपहार देते हैं उसी भावना को ये अभ्यान और मजबुत करता है साथियों देश भर में नदियों को पुनर जिवित करने के लिए पानी की स्वच्चता के लिए सरकार और समाज से भी संगठन निरंतर कुछ नुकुछ करते रहते हैं आज से नहीं दसकों से चलता रहता है कुछ लोग तो ऐसे कामों के लिए अपने आपको समर्पित कर चुके होते हैं और यही परंपरा यही प्रयास यही आस्था हमारी नदियों को बचाये हुए है और हिंदुस्तान के किसी भी कौने से जब ऐसी खबरे मेरे कान पे आती है ऐसे काम करने वालों के प्रती एक बड़ा आदर का भाव मेरे मन में जगता है और मेरा भी मन करता है वो बाते आपको बताऊ आप देखिए तमिल नाडू के वैलोर अत्तिरुवन्ना मलाई जिले का एक उधारन देना चाहता हूँ यहाँ एक नदी बहती है नागा नदी अब यह नागा नदी बरसों पहले सुख गई थी इस वेज़े से वहाँ का जर्तर भी बावर नीचे चला गया था लेकिर वहाँ की महलाओने बिड़ा उठाया कि वो अपनी नदी को पुनर जीवित करेगी फिर क्या था उन्होंने लोगों को जोड़ा जन भागीदारी से नहरे खो दी चक्डेम बनाए रिचार्ज कुए बनाए आपको भी जान करके खुसी होगी साथियों कि आज वो नदी पानी से भर गई है और जब नदी पानी से भर जाती है तो मन को इतना सुकून मिलता है मैंने प्रत्रक्षस का अनुभव किया है आप में से बहुत लोग जानते होंगे कि जिस साबरमती के तड़ पर मात्मा धांदी ने साबरमती आस्रम बनाया था पिछले कुछ दश्रकों में यह साबरमती नदी सुक कही थी साल में छे आठ मेने पानी नजरी नहीं आता था लेकिन नर्गदा नदी और साबरमती नदी को जोड दिया तो अगर आज आप एंदावाज जाओगे तो साबरमती नदी का पानी ऐसा मन को प्रफुलित करता है इसे तरह बहुत सारे काम जैसे अब तमिल नाड़ु के हमारी ये बहने कर रही है देश के अलग रहा कौने में चल रही है मैं तो जानता हूं कई हमारे धार्मिक परमपरा से जुड़े वे संत है, गुरुजन है वे भी अपनी अध्यात्मिकी आत्रा के साथ साथ पानी के लिए, नदी के लिए बहुत कुछ कर रहे है कई नदियों की किनारे पैड लगाने का अभ्यान चला रहे है तो कहीं नदियों में बहरे गंदे पानी को रोका जा रहा है साथियों World River Day जब आज मना रहे हैं तो इस काम से समर्पित सब की मैं सरहाना करता हूँ अभिनदन करता हूँ लेकिन हर नदी के पास रहने वाले लोगों को देशवासियों को मैं आगर करूँगा कि भारत में कौने कौने में साल में एक बार तो नदी उत्सों मनाना ही चाहिए मेरे पैरे देशवासियों कभी भी छोटी बात को छोटी चीज को छोटी मानने की गलती नहीं करनी चाहिए छोटे छोटे प्रयासों से कभी कभी तो बहुत बड़े बड़े परिवर्तन आते हैं और अगर मात्मा गांदी जी के जीवन के तरब हम देखेंगे तो हम हर पल महसूस करेंगे कि छोटी छोटी बातों की उनके जीवन में कितनी बड़ी एहमियत थी और छोटी छोटी बातों को लेकर के बड़े बड़े संकल्पों को कैसे उन्होंने साकार किया था हमारे आज के नवजवान को इस जरूर जानना चाहिए कि साफ सफाई के अभियान ने कैसे आजहादी के आंदोलन को एक निरंतर उरजा दी थी ये मात्मा गांदी ही तो थे जिनोंने स्वच्चता को जन अंदोलन बनाने का काम किया था मात्मा गांदी ने स्वच्चता को स्वाधीनता के सपने के साथ जोड़ दिया था अज इतने दशकों बाद स्वच्चता अंदोलन ने एक बार फिर देश को नए भारत के सपने के साथ जोडने का काम दिया है और ये हमारी आदतों को बदलने का भी अभियान बन रहा है और हम ये न भूले कि स्वच्छता ये सिर्व एक कारिकम है स्वच्छता ये पीडी दर पीडी संस्कार संक्रमन की एक जिम्यवारी है और पीडी दर पीडी जब स्वच्छत स्वच्छता का अभ्यान चलता है तब संपूर्ण समाज जिवन में स्वच्छता का स्वभाव बनता है और इसलिए ये साल दो साल एक सरकार दूसरी सरकार ऐसा विशे नहीं है पीडी दर पीडी हमें स्वच्छता के समझ में सजगता से अभी रत रुप से बिना थके बिना रुके बड़ी स्वध्धा के साथ जुड़े रहना है और स्वच्छता के अभियान को चलाए रखना है और मैंने तो पहले भी कहा था कि स्वच्छता ये पुज्य बापू को इस देश की बहुत बड़ी स्रधानली है और ये स्रधानली हमें हर बार देते रहना है लगातार देते रहना है साथियों लोग जानते हैं कि स्वच्छता के सबंद में बोलने के मैं कभी मुका छोड़ता ही नहीं और शायद इसलिए हमारी मन के बाद के एक सुरुता सिमार रमेश पटेल जी ने लिखा है हमें बापु से सीखते हुए इस आजादी के अमृत महत्सों में आर्थिक स्वचता का भी संकल परेना चाहिए जिस तरह सोचालगों के निर्मान ने गरीबों की गरीमा बढ़ाई वैसे ही आर्थिक स्वचता गरीबों को अधिकार सुनिशित करती हैं उनका जीवन आसान बनाती है अब आप जानते हैं जंदन खातों को लेकर देश ने जो अभियान शुरू किया इसकी वज़े से आज गरीबों को उनके हग का पैसा सीधा सीधा उनके खाते में जा रहा है जिसके कारण ब्रस्टाचाज जैसे रुकावटर में बहुत बड़ी मात्रा में कमी आई हैं यह बास आई है आर्थिक स्वचता में टेकनोलोजी बहुत मदद कर सकती है हमारे लिए खुशी के बात है आज गाव दिहात में भी फिंटेक यूपी आई से डिजिटल लेंदेन करने की दिशा में सामान्य मानवी भी जूड रहा है उसका प्रचलन बढ़ने लगा है आपको मैं कांकडाय बताता है आपको गर्व होगा पिछले अगस्त महने में एक महने में यूपी आई से 355 करोड ट्रांजेक्शन हुए यहने करीब करीब 355 करोड से ज़्यादा ट्रांजेक्शन यानि हम कह सकते हैं कि अगस्त के महने में 355 करोड से ज़्यादा बार डिजिटल लेंदेन के लिए यूपी आई का इस्तिम्याल किये गाया है आज एवरेज 6 लाग करोड रुपे से ज़्यादा का डिजिटल पेमेंट यूपी आई से हो रहा है इससे देश की अर्थववस्ता में स्वच्छता पारदर्चिता आ रही है और हम जानते हैं अब फिंटेक का महत्व बहुत बढ़ रहा है साथियों जैसे बापों ने स्वच्छता को स्वाधिन्ता से जोड़ा था वैसे ही खादी को आज़दी की पहचान बना दिया था आज आज़दी के 75 साल में हम जब आज़दी के अमरत महुत्सव को मना रहे हैं आज हम संतोस से कह सकते हैं कि आज़दी के आंदुलन में जो गवरव खादी को था आज हमारी युवा पीड़ी खादी को वो गवरव दे रही है आज खादी और हैंडूम का हुत्पादन कई गुणा बढ़ा है और उसकी मांग भी बड़ी है आप भी जानते हैं ऐसे कई अफसराय है जब दिल्ली के खादी शोरुम में एक दिन में एक करोट रुपिय से ज़्यादा का कारोवार हुआ है मैं भी फिर से आपको याद देलना चाहूंगा कि दो अक्तुबर कुझ्य बापु की जन्म जैन्ती पर हम सब फिर से एक बार एक नया रकॉर्ड बढ़ाएं आप अपने शहर में जहां भी खादी बिक्ती हो हैंडूम बिक्ता हो हैंडिक्राप बिक्ता हो और दिवाली का त्योहर सामने हैं त्योहरों के मौसम के लिए खादी हैंडूम कुटी रुद्यों से जुड़ी अपनी हर करिजारी वोकल फोर लोकल इस अभ्यान को मजबूत करने वाली हो पुराने सारे रकॉर्ड तोडने वाली हो साथियों अमरुत महोसम के इसी कालखन में देश में आज़ादी के इतिहास की अनकही गाथाओं को जन जन तक पहुंचाने का अभ्यान भी चल रहा है और इसके लिए नवोदित लेखकों को देश के और दुनिया के युगाओं को आहवान किया गया था इस अभ्यान के लिए अब तक 13,000 से ज़्यादा लोगों ने अपना रेजिस्ट्रेशन किया है और वो भी 14 अलग अलग भाशाओं में है और मेरे लिए खुशी की बात ये भी है कि 20 से जाना देशों में कई अप्रवासी भारतियों ने भी इस अभ्यान से जुड़ने के लिए अपनी इच्छा जटाई है एक और बहुत दिल्चस्प जानकरी है क्रिब 5000 से जादा नए नवदित लेखक आज़ादी के जंग की कथाओं को खोज रहे हैं उन्होंने कि अंसंग हीरोज है जो अनामी है इतिहास के पन्नों पे जिनके नाम नजर नहीं आते हैं ऐसे अंसंग हीरोज पर थीम पर उनके जीवन पर उन घटनाओं पर कुछ लिखने का बिड़ा उठाया है यानि देश के युवाओं ने ठान लिया है कि उन स्वातनत सेनानियों के इतिहास को भी देश के सामने लाएंगे जिनकी गत 75 वर्ष में कोई चर्चा तक नहीं हुई है सभी स्रोताओं से मेरा आग्र है सिक्षा जगत से जुड़े सबसे मेरा आग्र है आप भी युवाओं को प्रेदित करें आप भी आगे आएं और मेरा पक्का विश्वास है कि आज है तिके अमरित महोसों में इतियास लिखने का काम करने वाले लोग इतियास बनाने भी वाले है मेरे प्यारे देश वासियों सियाचिन ग्लेशियर के बारे में हम सभी जानते हैं वहां की ठन ऐसी भयानक है जिसमें रहना आम इंसान के बसकी बात ही नहीं है दूर दूर तक बर्फी बर्फ और पेड़ कौधों का तो नामों निशान नहीं है यहां का तापमान माइनस साथ डिगरी तक भी जाता है कुछी दिन पहले सियाचीन के इस दुर्गम इलाके में आठ दिव्यांग जनों की टीम ने जो कमाल कर दिखाया है वो हर देश वासी के लिए गर्वक्री बात है इस टीम ने सियाचीन ग्लेशियर की 15,000 फिट से भी जादा की उचाई पर स्थीत कुमार पोस्ट पर अपना परचम लहरा कर वर्ल्ड रेकॉर्ड बना दिया है शरीर की चुनोतों के बावजुद भी हमारे इन दिव्यांगों ने जो कारनामा कर दिखाया है वो पुरे देश के लिए प्रेणा है और जब इस टीम के सदश्यों के बारे में जानेंगे तो आप भी मेरी तरह हिम्मत और होसले से भर जाएंगे इन जाबाज दिव्यांगों के नाम है महेश नहरा, उत्राखन के अक्षत रावत, महाराष्टर के उस्पक गवांडे, हर्याना के अजय कुमार, लद्दा के लोपसांग चोस्पेद, तमिन नारु के मेजर द्वार के जम्मु कश्मिर के इर्फान एहमद मीर और हिमाचल प्रदेश की चोंजिन एंगमों, सियाचेंग ग्लेशियर को फटह करने का यह उपरेशन भारतिय सेना के विशेस बलों के वैटर्स की वज़े से सबल हुआ है, मैं इस अइतिहासिक और अभुत्पुर्व उपलब्दी के लिए इस टीम की सरहाना करता हूँ, यह हमारे दे पर चुनवति से निपटने की भावना को भी फ्रकट करता है, साथियों, आज देश में दिव्यांग जनों के कल्यार के लिए कई प्रयास हो रहे हैं, मुझे उत्तरप्देश में हो रहे, ऐसे ही एक प्रयास, वन टीचर, वन कॉल के बारे में जानने का मोखा मिला, बरेली में यह अनुठा प्रयास दिव्यांग बच्चों को नई रहा दिखा रहा है, इस अभ्यान का नेतुर्त कर रही हैं, डभावरा, गंगापूर में, एक स्कूल की प्रिंसिपार, दीप माला पांडेजी, कोरोना काल में इस अभ्यान के कारण, नकेवल बड़ी संख्या में बच्चों का एडमिशन संभव हो पाया, बलकि इस से करीब 350 से अधिक सिक्षक भी सेवा भाव से जूड़ चुके हैं, यह सिक्षक गाउं गाउं जाकर दिव्यांग बच्चों को पुकारते हैं, तलासते हैं, और फिर उनका किसी न किसी में दाकिला सुनिशित कराते हैं, दिव्यांग जनों के लिए दिप माला जी और साती सिक्षकों की इस नेक प्रयास की मैं भूरी भूरी प्रसंसा करता हूं, शिक्षा के ख्षेत्र में ऐसा हर प्रयास हमारे देश के भविश को सभारने बाला है, मेरे प्यारे देश्वास आज हम लोगों की जिन्दिके का हाल ये हैं कि एक दिन में सैंक्रो भार कोरोना शब्द हमारे कान पर गुंचता है, सो साल में आई सबसे बड़ी वेश्विक महामरी, कोविड-19 ने हर देश्वासी को बहुत कुछ सिखाया है, हेल्ट कैर और वेलनेस को लेकर अजजग्या कासा भी बढ़ी हैं और जागुरुपता भी, हमारे देश में पारंपारिक रूप से ऐसे नेचरल प्रोडक्स प्रचूर मात्रा में उपलब्द हैं, जो वेलनेस यानि सहत के लिए बहुत फायद्यबंद है, ओडिसा के कारहंडी के नांदोल में रहने वाले पतायत साहु साहु जी एक शेत्र में बरसों से एक अनोखा कार्य कर रहा है, उन्होंने डेड़ एकर जमीन पर मेडिसिनल प्लांट लगाया है, यही नहीं साहु जी ने इन मेडिसिनल प्लांट को डॉक्यमेंटेशन भी किया है, मुझे राची के सतीज जी ने पत्र के माद्यम से ऐसी एक और जानकर ही साजा की है, सतीज जी ने जारखन के एक एलोवेरा विलेज की और मेरा ध्यान दिलाया है, राची के पास ही देवरी गाउं की महलाओं ने मंजु कश्चप जी के नेत्रुतों में बिर्सा क्रशिविद्याले से एलोवेरा की खेती का प्रस्रिक्षन लिया इसके बाद उन्होंने एलोवेरा की खेती शुरू की, इस खेती से न केवल स्वास्त के ख्षत्र में ख्राब मिला, बलकि इन महलाओं की आमदनी भी बढ़ देई, कोवीड महामारी के दोरान भी इने अच्छी आमदनी हुई, इसकी एक बड़ी बज़े यह थी, कि सेनिट में एलोवेरा की खेती होती है, ओडिशा के पतायत साहुजी हो, या फिर देवरी में महलाओं की टीम, इन्होंने खेती को जिस प्रकार स्वास्त के ख्षेत्र से जोड़ा है, वो एक अपने आप में मिसाल है, साथियो, आने वाली दो अक्तूबर को लाल बहादूर साहत्त जिकी बीजन में जनती होती है, उनकी स्मृति में ये दिन हमें खेती में नए नए प्रयोग करने वालों की भी शिक्षा देता है, मेडिशिनल प्लांट के ख्षेत्र में स्टार्ट अप को बढ़ावा देने के लिए, मेडि हब TBI के नाम से एक इंक्यूबेटर गुजरात के आनन में काम कर रहा है, मेडिशिनल और अरोमेटिक प्लांट से जुड़ा एक इंक्यूबेटर बहुत कम समय में ही 15 एंटेपरनर्स के बिजनेस ऐडिया को सपोर्ट कर चुका है, इस इंक्यूबेटर की मदद पाकर ही सूधा चेबरोलुजी ने अपना स्टार्ट अप शुरू किया है, उनकी कमपनी में महिलाओं को प्रास्फिक्ता दी जाती है और उनी पर इनोवेटिव हर्बर फर्मुलेशन की भी जिम्मेदारी है, एक और एंटेपरनर सुभासरी जी ने जीने भी इसी मेडिसिनल और अरोमेटिक प्लांट इंक्यूबेटर से मदद मिली सुभासरी जी की कमपनी हर्बल रूम और कार फ्रेशनर के छेतर में काम कर रही है